इस वीडियो में आपको RRB JE की जो बम्पर वैकेंसी है उसके बारे में एक बहुत बड़ी ऑफिशियल अपडेट अभी निकल करके आ रही है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। इसमें जो है जूनियर इंजीनियर और सीनियर सेक्शन इंजीनियर, अभी सभी डिमांड जो है सभी का यही है, जूनियर इंजीनियर और सीनियर सेक्शन इंजीनियर की वैकेंसी बहुत दिनों से नहीं आई है, तो इसका जो है क्या अपडेट है, कब आएगी, तो उसके रिगार्डिंग एक ऑफिशियल अभी अपडेट आई है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस चैनल के माध्यम से आपको जो भी सारी अपडेट आती रहती है इस चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। एस एस सी जेई हो गया, RRB JE हो गया और स्टेट जेई की जो भी सारी जॉब्स वैकेंसी आती है, अपडेट आती है, इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है, only diploma, B B tech और I T I वालों के लिए। तो आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके और सेलेक्ट करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। कोई भी ऑफिशियल और ऑथेंटिक जानकारी आती है तो इस चैनल के माध्यम से आपको जरूर से दिया जाएगा, तो उसके लिए आप ज्वाइन करके रख सकते हैं। और टेलीग्राम और व्हाट्सअप का भी जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो कुछ ऐसे अपडेट आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता तो आपको हमारे टेलीग्राम पर या व्हाट्सअप ग्रुप में मिल जाती है, तो उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले तो जो अपडेट आ रही है वो मैं आपको दूंगा। उसके बाद अगर आप लोग RRB JE के एस्पायरेंट्स हैं तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। लास्ट में मैं आपको जो भी सारे इसका रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है, कौन कौन से ब्रांच की वैकेंसी आती है, कौन कौन डिप्लोमा बी टेक वालों से और कौन कौन से पोस्ट आते हैं, सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। आज के प्रिंट मीडिया में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है जो कि RRB JE और एसएससी से रिलेटेड बहुत बड़ी अपडेट इसमें दी जा रही है। यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें लिखा है रेलवे में बड़ी भर्ती खुलने के आसार हैं और इसमें सभी जोन से लेवल सिक्स और लेवल सेवन का रिक्त पदों का ब्यौरा अभी मांगा गया है। तो जितने भी सारे जोन्स होते हैं RRB का अलग अलग जोन्स हैं, उसमें जो भी सारे डिटेल्स वैकेंट पोस्ट होते हैं उनको सभी को इंक्लूड करके एक आपको सीईएन बनाया जाता है, सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन, तो आपको देखने के लिए मिलती है, जो कि दो हज़ार अठारह में आई थी, अब जो आने वाली है ये दो हज़ार तेईस में आएगी, तो उससे रिलेटेड अपडेट यहाँ पर दी गई है। इसमें आप अगर डिटेल्स में पढ़ना चाहो तो इसमें पढ़ सकते हैं। रेलवे की ओर से लेवल सिक्स और लेवल सेवन में बड़ी भर्ती आने की संभावना है। रेलवे इसकी तैयारी कर रहा है। माना जा रहा है कि अगस्त तक नई भर्ती की अधिसूचना जारी की जा सकती है। रेलवे की ओर से सभी जोन के कार्मिक विभाग से लेवल सिक्स और लेवल सेवन में रिक्त पदों का ब्यौरा मांगा गया है। उनसे लेवल सिक्स और लेवल सेवन में स्वीकृत पदों की संख्या, रिक्त पद और आवश्यक पदों पर भर्ती का ब्यौरा मांगा गया है। रेलवे के सेवन जो लेवल होता है उसमें सीनियर सेक्शन इंजीनियर सीएमएस और सीडीएमएस के पद होते हैं, जबकि लेवल सिक्स में जेई, सीएमए और सहित कई सुपरवाइजरी पद होते हैं। तो मैंने आपको बताया लेवल सिक्स में जो होता है आपका जूनियर इंजीनियर का सेंट्रल गवर्नमेंट में जो भी जॉब्स आता है वो लेवल सिक्स में आता है और इसकी जो बेसिक पे होता है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ ये बेसिक पे होता है। इसमें लिखा गया है कि माना जा रहा है कि नई भर्ती की अधिसूचना अगले दो माह में अगस्त के अंत तक जारी कर दी जाएगी। गौरतलब है कि रेलवे में कई पदों पर भर्ती काफ़ी लंबे समय से नहीं हुई है, साथ ही जिन पदों पर भर्ती की गई है उनसे भी काफ़ी लंबा समय हो चुका है। ऐसे में माना जा रहा है कि लगभग दस हज़ार पदों पर भर्ती आ सकती है। तो आपको पता होगा RRB JE की जो प्रीवियस वैकेंसी थी वो आपको सेंट्रलाइज जो एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन था सीईएन दो अठारह था। तो अभी आपको बहुत दिन से वैकेंसी यहाँ पर नहीं देखने के लिए मिल रही है। तो अभी जो है आपको अप्रोक्स यहाँ पर जो दिया गया है इसमें दस हज़ार पदों पर भर्ती आ सकती है। इससे पहला बार जो पिछला बार जो वैकेंसी में जो आया था RRB je की, उसमें अप्रोक्स यहाँ पर बारह हज़ार प्लस यहाँ पर पोस्ट था। तो मैं आपको अभी जो है प्रीवियस जो नोटिफिकेशन था वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि उसमें जो भी सारा डिटेल्स था, कौन कौन से ब्रांच होते हैं, कौन कौन से। तो आप लोग वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जो भी सारी अपडेट आती रहती है इस चैनल के माध्यम से आगे भी आपको मिलती रहेंगी। ये देख सकते हैं, ये प्रीवियस वैकेंसी 2018 या 19 में जो वैकेंसी आई थी RRB je की, उसका डिटेल्स है यहाँ पर, जिसमें जूनियर इंजीनियर का जो पोस्ट था 12,844 पोस्ट पे जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पे वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिली थी। और जूनियर इंजीनियर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में 29 वैकेंसी थी। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर तेरह हज़ार चार सौ सतासी पोस्ट पे ये प्रीवियस 2018-19 की वैकेंसी है, ये आई थी। अब देखना है कि इस बार कितनी वैकेंसी आती है। अप्रोक्स दस हज़ार के पोस्ट पे बताया जा रहा है कि वैकेंसी आने वाली है, तो इतनी वैकेंसी या दस हज़ार या इससे थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, तो इतनी वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो इसमें डिप्लोमा और बी बी टेक दोनों वाले एलिजिबल होते हैं, दोनों के लिए वैकेंसी होती है। कौन कौन से ब्रांच होते हैं तो भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं three year diploma in engineering और बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग, तो ये सभी यहाँ पर ब्रांचेज होते हैं। जैसे कि मैकेनिकल एंड एलाइड ब्रांच में ये सभी आते हैं, mechanical, production, automobile, manufacturing, mechatronics, industrial, उसके बाद यहाँ पर मशीनिंग, उसके बाद tool and machining engineering, tool and die making, उसके बाद combination of any sub stream और basic stream of above discipline. तो मैकेनिकल और उसके एलाइड ब्रांच में ये सभी आते हैं। अगर आप इनसे किए होंगे डिप्लोमा या बी बी टेक तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे। इलेक्ट्रिकल एंड एलाइड ब्रांच जो भी है इनमें आता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और इसके जो भी सब स्ट्रीम्स होते हैं उनका combination. Electronics and allied branch में यहाँ पर आता है electronics, instrumentation and control, communication, computer science, उसके बाद computer engineering, computer science, information technology और इसके जो भी बेसिक सब स्ट्रीम्स है वो। उसके बाद सिविल इंजीनियरिंग और एलाइड इंजीनियरिंग में आता है सिविल इंजीनियरिंग और इनसे रिलेटेड जो भी कॉम्बिनेशन स्ट्रीम्स हैं, सब स्ट्रीम्स हैं, वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। उसके बाद यहाँ पर BSc in civil engineering of three year duration कोई किए होंगे तो वो भी यहाँ पर एलिजिबल होते हैं अप्लाई करने के लिए। और प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग, और यहाँ पर सीएमए का पोस्ट होता है, इसमें BSc graduation chemistry and physics में चाहिए। और यहाँ पर बी बी टेक में भी ये सभी ब्रांच इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो ब्रांच होता है इसमें सी एस I T वाले अप्लाई कर पाते हैं। तो अगर आप ये सभी ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो आप लोग तैयार रहिए, अपना प्रिपरेशन जो है करते रहिए, क्योंकि ये सब ब्रांच से रिलेटेड वैकेंसी आती है और ये सभी से अगर आप लोग डिप्लोमा बी बी टेक किए होंगे तो आप यहाँ पर एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। अब यहाँ पर बात करते हैं कि क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है, कैसे इसमें जो एग्जाम्स होते हैं, कितने नंबर ऑफ का एग्जाम्स होता है। तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है RRB JE junior engineer का, यहाँ पर आपको सिलेबस ही मैं आपको बताऊंगा। तो RRB je का जो यहाँ पर दो स्टेज में एग्जाम होता है, सी बी टी वन और सी बी टी टू।
सी बी टी वन जो होता है आपका फुल्ली नॉन टेक्निकल होता है, जिसमें कि 90 मिनट का आपको समय दिया जाता है और 100 क्वेश्चंस रहते हैं। और इसमें जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 120 मिनट का टाइम दिया जाता है। तो यहाँ पर 100 क्वेश्चंस के लिए आपको 90 मिनट का ही टाइम मिलता है। ये आपको सी बी टी वन हो गया। और सी बी टी वन में जो है आपका फुल्ली नॉन टेक्निकल होता है, इसमें आपका कोई भी टेक्निकल नहीं होता है। इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं, तो इसमें आपको mathematics, general intelligence and reasoning, general awareness और जनरल साइंस से क्वेश्चंस रहते हैं। इसका सिलेबस भी यहाँ पर दिया गया, तो आप इसको देख सकते हैं। जनरल साइंस में यहाँ पर आपको मैथमेटिक्स से थर्टी क्वेश्चंस रहते हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस रहते हैं, जनरल अवेयरनेस से फिफ्टीन क्वेश्चन और जनरल साइंस से थर्टी क्वेश्चन। टोटल इस तरीके से यहाँ पर नंबर ऑफ जो टोटल क्वेश्चन है हंड्रेड रहता है और इसके लिए हंड्रेड मार्क्स आपको दिए जाते हैं। निगेटिव मार्किंग भी आपको रहता है, यहाँ, यहाँ पर वन थर्ड का आपको निगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिल जाता है। और ये जनरल साइंस में जो है ये up to up to tenth standard C B S E syllabus आप इसको फॉलो कर सकते हैं जनरल साइंस के लिए। अब बात आएगी ये अगर आप लोग क्वालिफाई करते हो सी बी टी वन, तब आप C B T two second stage जो आप जाते हैं, तो सेकेंड स्टेज में कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट को बुलाया जाता है, तो जितने नंबर ऑफ वैकेंसी आएगी उसका पंद्रह गुना कैंडिडेट को बुला शॉर्टलिस्ट करेगा सेकेंड सी बी टी स्टेज जो है, सेकेंड स्टेज ऑफ सी बी टी का। इसके लिए तो यहाँ पर सेकेंड स्टेज सी बी टी में शॉर्टलिस्टिंग जो कैंडिडेट होंगे वो आपको फिफ्टीन टाइम्स यहाँ पर बुलाया जाएगा। अब इसमें क्या होता है, इसमें आपको एक सौ बीस मिनट आपको टाइम दिया जाता है और डेढ़ सौ क्वेश्चंस रहते हैं, जिसमें कि नॉन टेक्निकल और टेक्निकल दोनों रहता है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ सेकेंड स्टेज का जो सीबीटी है वो आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस वन फिफ्टी रहेगा। और इसमें आपको कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आएंगे, तो general awareness, physics and chemistry, basic of computer and application, basic of environmental and pollution control और टेक्निकल एबिलिटीज़। तो ये तो हो गया कॉमन पेपर जो कि सभी के लिए रहता है। और ये टेक्निकल एबिलिटीज़ में जो भी आपका ब्रांच होगा उनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर इसका जो वेटेज है इस तरीके से है, number of question in stage two में आपका जनरल अवेयरनेस से रहेगा fifteen question, physics and chemistry से fifteen question, basic of computer and application से टेन क्वेश्चन और basic of environmental and pollution control से टेन क्वेश्चन और टेक्निकल जो रहेगा वो हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा। तो जो भी आपका ब्रांच है, ब्रांच पेपर से हंड्रेड क्वेश्चन आपसे रहने वाली है और टोटल एक सौ पचास क्वेश्चन रहेंगे, जिनमें कि आपको एक सौ पचास मार्क दिया जाएगा और इसमें भी वन थर्ड का निगेटिव मार्किंग आपको देखने के लिए मिलेगा। तो और इसके रिलेटेड भी जो भी सिलेबस है यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं जो भी आ, और टेक्निकल का जो सिलेबस है वो मैं सबसे वीडियो के इस पीडीएफ में सबसे लास्ट में है, तो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा। तो टेलीग्राम से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा, वहाँ पर आपको जो इसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। जब भी आएगी वो भी मैं आपको दे दूँगा। ये प्रीवियस वाला है तो यहाँ से मैं इसको भी दे दूँगा, तो यहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। बात करें कितनी एप्लीकेशन फ़ी लगती है, तो एप्लीकेशन फ़ी जो है यहाँ पर पाँच सौ रुपये आपको पे करने होते हैं और रिफंडेबल भी होता है। जैसे कि यहाँ पर पाँच सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे और जब भी आप इसमें एग्ज़ाम में अपियर होंगे फर्स्ट स्टेज के सीबीटी में तो आपको चार सौ रुपये जो है वो रिफंड कर दिया जाएगा। तो ये सभी कैंडिडेट के लिए होता है और S C S T candidate के लिए दो सौ पचास रुपये लगता है और जो भी कैंडिडेट अपीयर होंगे एग्जाम्स में तो उनका फुल्ली रिफंड कर दिया जाता है एस सी एस टी कैंडिडेट में और फीमेल कैंडिडेट को भी, तो उनको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगता, बस आपको एग्जाम्स अटेंड करने हैं और उसके बाद आपको जो आपका रिफंड है वो मिल जाएगा आपके अकाउंट में। तो जो भी आप अपना पेमेंट कीजिएगा अपने अकाउंट से ही कीजिएगा, ताकि बाद में जब आपका रिफंड आए तो आपके अकाउंट में आ जाए। ये इसका सिलेबस है, syllabus for civil and allied branch of group F JE exams. और जो भी सारा आपका अलग अलग जो ब्रांचेज हैं तो सभी के लिए यहाँ पर अलग अलग सिलेबस दिया गया है। तो मैं आपको ये सिलेबस का जो पीडीएफ है टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन होकर के रह सकते हैं। वहाँ पर आपको ये सभी कुछ देखने के लिए मिल जाएंगे। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी ऑफिशियल अपडेट आएगी, ऑथेंटिक अपडेट आएंगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको जरूर से दिया जाएगा। तो उसके लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Comment section में जो भी आपका ब्रांच हो, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक किए हैं, कौन से ट्रेड से I T I किए हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वैकेंसीज होंगे आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी।